हेलो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में तो आए आज इस वीडियो में हम जो सीटेट का कुशन पेपर वाथा 9 दिशंबर 2018 को उसका सुलिशन आपके लिए लेके आये हैं यह उफिसियल एंसर की के साथ सोल किया वह है कुशन करेंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता सभी पर्ट के यदि क्योशन डिसकस करने लग जाए तो इस वीडियो में 30 क्योशन ही डिसकस करेंगे और वाकि यह प्लेलिस्ट में भी 20-25 वीडियो हैं सीटेट क्योशन पेपर की वह भी आप देख सकते हैं आपके यह मैथपर्ण होते हैं सीटेट बेकियर क्योशन पेपर यदि सीटेट की त्यारी कर रहे हैं तो आप क्योंकि रिपीट करता है सीटेट क्योशनों को बार बार और साथ में हमारे चैनल पर आप ईवियस हिंदी इंगलिस मैथ रिजिनिंग की वीडियो भी प्लेलिस्ट में इसका इंसर होगा फर्ष्ट आराम के लिए जगह बनाना जहां बच्छे समवाद और पुस्तास के मैदम से सीखते हैं तो यही एक्टिवीटी है जो शिख्षक की वामिका का सबसे अच्छा वर्ण करती हैं बाकी भी देख लेगते हैं जैसे किसा में शिख्षक की सबसे मै करने के साथ साथ दुराने के लिए प्रयाप्चि में देना मैत पुर्ण है यह भी नहीं होगा तो आईए देखते हैं नेक्स्ट क्वेशन सेकेंड क्वेशन देखते हैं क्या है निमलत में से कौन सी समर्द कक्षा को समर्द सिख्षा को प्रोचाइट करती है तो समर्द सि प्रदासित विविन प्रकार की सामगरी बच्चों की पॉंच से प्रे हो ताकि सामगरी लंबेश में तक चलती रहे आगे हैं थर्ड ओप्षन इसमें वहक अक्षा जिसमें खुली गत्य विदी कोने हो और विविन प्रकार के बाल साहिते की खुली अलमारी सेल्फ भी बोलते जिसे उसमें रखे हो जो दिन के की सीमें प्राप्त किये जा सकेस हैं आगे फूर्थ ओप्षन अलमारी मैं चीतरे संगटी सामगरी वाली कख़्ा जहां सामगरी को सब्सपता में एक बाहर मुख्ट खेल के लिए बाहर लाया जाता हो तो सबसे जो समर्थ कक्षा को प्रज प्रुसाइट करने वाली गतिवीदी है आप इसमें से देखते होंगे थर्ड में जो आपको दिख रहा है एक विबिन पुरा की बालसाइटे वाली सामगरी जहां अलमारी में रखी हो जो कि दिन के किसी भी समय प्राप्त किया जासके मनला बच्चों के लिए किताबे किसी भ प्रुसाइट करती है आगे है थर्ड कुशन निम्रत में से कौन सा कक्षा में पाठेपुस्त कों की बुम्का का सबसे अच्छा वरंद करता है तो पाठेपुस्त के होती है उनकी बुम्का का सबसे अच्छा कौन सा उप्सन वरंद करता है पहला यह उप्सन इसमें वे संस वे एक राज्य या राष्टर में अधिगम में एक रुपता बनाए रखती हैं आगे फॉर्ट उप्शन है वे अधियन के पाठे करम के बारे में शिक्सकों और माता मिताव को मर्गदसन प्रादान करती हैं तो यह होती है जो अमारी देख लेते हैं क्वेशन पाठे पुस्तकों के मुमका सबसे अचा वड़न तो इसमें से जो पहला यह उप्शन है वे संसादन राइत संद्रम में अविश्यक अधिगम संसादन बनाती है तो यह फर्स्ट उप्शन इसका अंसर सही है आगे हैं फ़र्थ किस्न राष्टरिय पाठे तिरह फ्रेमवरक एंसिएफ डोतार पांच ने अपनी समझ कंशित्सथां से फ्राप्त की है उसने इसको कंस्ट्रक्टिविजम भी बोलते हैं इससे अपनी प्राप्त की है, NCF 2005 ने ये बाकी option गल्थ है मानमतावाद, वेवारवाद, सिंगेनात्मक, सिधान ये बल्कुल तीनो option गल्थ है ये फोर्ट वाला option आपका बिल्कुल सही होगा रसनावाद इसको constructivism भी बोलते है ये आपको लिख दिया जाए constructivism तो आपका वो भी इंगलिस में option सही होगा रसनावाद भी बोलते है इसको तो ये ग्यान के निर्मान पर जोर देती है NCF 2005 तो इसी विज़े से रसनावाद बोलते हैं इसको उस पर जोर देती है आगे है फिफ्थ क्योशन कक्षा में कक्षा में बच्चों को प्रेडित समझा जाता है ये दी जो कक्षा में बच्चे होते हैं उनको प्रेडित, motivated समझा जाता है कब समझा जाता है वे सिक्सक्से सबस्टिकरण प्राप्त करने के लिए परसन पूछते हैं वे अच्छी तरह से वर्दी पैनकर स्कूल में आते हैं वे अच्या अनुसा सम्राइए रखते हैं वे सभी उपस्थिती में नीमित हैं तो यह जो विका है उनकी वे सिक्सक्स सबस्थिकरण प्राप्त करने के लिए परसंट पूछते हैं तो यह फर्स्ट वाला उप्सन है जो यह बिल्कुल सही है आपका एंसर तो फिप्ट का फंस्थ ओप्शन सही है आगे सिक्स्थ क्योशन नेमिलिक्त में से कोन सा बच्चों में अधिगम में सुदार करने के लिए सबसे उप्यूक्त है तो जो बच्चों है उनमे अधिगम् में उदार करने के लिए सबसे उप्यक्ट क्या है तो सिख्षक को वस्तिविक जिवन थितियों पर बच्चों को एक-दुसरे से बातचित करने में मदद करनी चाहिए जो वस्तिविक जिवन की परिश्थितितियां होती है उनके उपर एक दूसे से बाचित में मदद करनी चाहिए निमित मुल्यांकन प्रिक्षा अविजित की जानी चाहिए थर्ड ओप्षन है शिक्षक को विविन उदारनों और चितरों का उप्योप करके विशे की व्याख्या करनी चाहिए और फूर्थ ओप्षन है कख्षा में सभी प्रडार की सिक्षन समगरी होनी चाहिए तो अधिगम में सुदार करने के लिए सबसे उप्युक्त क्या है जो जीवन की परस्थितियां होती है वास्तिवी जीवन की स्थितियां होती है उनको कक्षा में लाकर एक दूसरे सी उनके उपर बासित करने के लिए मोका देना चाहिए और उसमें उनकी मदद करनी चाहिए तो यह option उनका best answer होगा 6th का first आगे 7th अंसासन जो अधिगम वातावर्ण में बहुत अधिक महतोप्रण मुम्कान बाता है किस तरह मदद करता है तो अंसासन हो किस प्रकार मदद करता है तो इसके लिए option है चयार आपके सामने बच्चों को उसके पार्ट को रटकर याद करने में ये तो बिल्कुल नहीं होगा बच्चों को अपनी का शिक्षा को विन्नेमित और मॉनिटर करने के लिए ये अंसासन या अधिगम वातावन होता जो हमारा उसमें योग मैत्रप्रण मुख्चा निवाता है उनकी जो शिक्षा है उसको विन्नेमित करना और मॉनिटर करने के लिए कहना मॉनिटर मनलब ऑब्ज़रोग करना कि उनकी अपनी कख्षा को या कख्षा को आगे है, अन्वान सीकता और वंटावरण की बूमका इक ब्यान में निमलिक्स में से कौन साख्तन सकते हैं तो ये अन्वान सीकता और वातावरण की बूमका है, इसके उपर हमने वीडeo बना रखा, वो भी उमारी पुलेलिस्ट में देख सकते हैं, साइकलोजिक में अन्वान सिक्ता और वातावरण के उपर बहुती मैत्रप्रण वीडियो है वो देख सकते हैं आप तो शिक्सक की या प्रयावरण की भूमका होती जो अन्वान सिक्ता और वातावरण भी बोलते हैं इसको प्रयावरण भी बोलते हैं उसकी विमकाव के बारे में कौन सक्थन स्थ्य है जो अनवान सिखता होती है वो तो अपने आप होती है और प्रियावन होता है जो सिख्षक को और जैसे उसके माता-पिता को प्रदान खरना पड़ता है वातावरण तो इन मेंसे कौन सा ख्थन सथे है इसके बारे में तो पहला यह option है प्रियावन के वोल बच्चे के बास अविकास में मैतपरुन है आगे है यह विकास के कुछ पहलो अन्वान सिखता और कुछ अन्य प्रियावन से अधिक प्रभावित होते है थर्ड ओप्शन है सिखने और प्रतर्शन करने की एक बच्चे की अक्समता जीनों दवारा पूरी तरह से निर्दारित की जाती है और फर्थ ओप्शन है अच्छी देखबाल और पोष्टि कहार बच्चे के लिए किसी भी जरमजात विकार को दूर कर सकता है तो इसका राइट ओप्शन होगा सेकिंड विकास के कुछ पहलो अन्वानशिक्ता और कुछ प्रियावण्ट से अधिक प्र्यावरत प्रभावितः होते हैं तो यह बिल्कुल option सही है क्योंकि कुछ पहलो होते हैं जो अनुवानसिक्ता से प्रभावित होते हैं और कुछ पहलो वैतावरण से प्रभावित होते हैं अनुवानसिक्ता इसका example देता हूँ आपको जैसे मालजी उसका अटकटा स्रीर है वो अन्वानसिक्ता के कारण ही होता है और प्रियावन उसको मलब सकील परदान करना बच्चों को वो प्रियावन से अधिक प्रवावित होता कोई भी सकील प्राप्त करता बच्चा तो एक गट्टा-कट्टा स्रीर अन्वानसिक्ता से प्राप्त होता प्याजे के सिदान के उन्षार कहा नहीं जा सकता कौन सा गथन जो प्याजे के उन्षार कहा नहीं जा सकता इनमें से कौन सा गथन प्याजे के सिदान से मिलता नहीं है बच्चे अपने प्रियावण पर क्रिया करते हैं तो ये बिल्कुल सही है प्याजे के उन्सार तो second है विकास गुणात्मक चरणों में होता है ये इसमें गल्थ option है आपका और बाकी सही है जैसे बच्चेपने दुनिया के बारे में ग्यान का इर्मान और उप्योग करते हैं ग्यानत्य अभ्यास से अधिगम होता है तो ये बाकी option सही है second वाला इसमें wrong है तो ये सिदान्त का अमसरण नहीं करता प्याजे के आगे 10th question निमल्क में से कौन सी पूरो संक्रियात्मक विचार की एक सीमा नहीं है जो पूरो संक्रियात्मक विचार होते हैं उसकी एक सीमा नहीं है इसमें से कौन सा option सही होगा तो ये जो पूरो संक्रियात्मक विचार होते हैं उसकी एक सीमा नहीं है इनमें से तो पहला option है अनुकर्मनिता इसको irreversibility भी बोलते हैं हुआ स्यक्ट है जयान क creativity करने की प्रिवर्ति तीसरा है प्रतिकात्मक विचार का विकास चृत है एहम नियता तो इसमें जो यह सैकिंड है जयान buena करने प्रिवर्ति तो इसका पूरो संकिरात्म की विचार की एक सीमा नहीं है ये तो दोस्तो ये वीडियो पसंदा आथ तो लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ये आपके लिए बहुती मैतरपन आप ये किसी भी कम्प्रेट एक्जाम सपेशली टीचर एक्जाम की तैरी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुती मैतरपन सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ज़रू वीडियो देखने के लिए देने बाद दोस्तो पसंदा आथ ला